तो दोस्तों, अगर आपका Mobile कहीं गिर गया है या फिर किसी ने चोरी कर लिया है या फिर खो गया है, आपने कहीं रख दिया है, नहीं मिल रहा है, तो आपके लिए बड़ी दिक्कत की बात है। मैं बिल्कुल समझता हूँ, आपको ज़रूर आपका Mobile मिल जाएगा। मैंने ये की वीडियो बनाई थी जिसमें आपको बताया गया है कि आपका Mobile आसानी से कैसे मिल सकता है, लेकिन ये वीडियो से भी अगर आपका Mobile नहीं मिलता है तो फिर ये जो वीडियो है ये आपके लिए है, ये हंड्रेड परसेंट आपका Mobile दिला कर रहेगी, क्योंकि इसमें मैं बताने वाला हूँ आपको टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आप अपने Mobile को IMEI number के बेसिस पर भी ट्रैक कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आपके Mobile में डेटा बंद है, अगर आपके Mobile में सिम नहीं डली हुई है, अगर आपके Mobile में इंटरनेट ऑन नहीं है या आपके Mobile को स्विच ऑफ कर रखा है, किस कुछ भी है, किसी भी वजह से अगर आपको इस वीडियो में देखने के बाद भी अगर आपका Mobile नहीं मिलता है तो आज ये जो वीडियो है ये आपको आपका Mobile दिला कर रहेगी। इसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी है, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, बिना स्किप किए इसको पूरी वीडियो को देखिए, क्योंकि ये आपके फ़ायदे के लिए ही है और आपका Mobile दिला सकती है। जी हाँ दोस्तों, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, जो सब लोग जानते भी हैं कि जब भी आपका Mobile खो जाए तो आसपास वहाँ पर पुलिस स्टेशन होता है, उस पुलिस स्टेशन पर जाकर आप अपने Mobile की एफआईआर ज़रूर लिखवाइए कि मेरा Mobile खो गया है। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि इससे ये प्रूफ होता है कि आपका Mobile खो गया है। अगर आपका Mobile खो गया है और जिस बंदे ने चुरा लिया है, अगर वो आपके Mobile का मिसयूज़ करता है या फिर वो हो सकता है कि आपके Mobile को किसी इलीगल एक्टिविटी में यूज़ कर ले, नाम आपका ही आएगा और आप बुरी तरह से फंस सकते हैं। इसलिए जैसे ही आपका Mobile खो जाए तो आपको सबसे पहले करना ये है कि आपको पुलिस स्टेशन जाना है और पुलिस स्टेशन पर जाकर आपको एफआईआर लिखानी है। उस एफआईआर में आपसे Mobile का बिल भी मांगेंगे, Mobile की डिटेल मांगेंगे, Mobile में कौन-कौन सी सिम थी वो मांगेंगे, Mobile नंबर मांगेंगे, IMEI number मांगेंगे। तो ये सारी डिटेल्स आपको दे देनी है, पहले से ही रेडी रखनी है। अब आप पुलिस स्टेशन से वापस आए हैं तो आपको अब Mobile मिलने वाला है। अब आप जाइए Mobile पर और मैंने जो स्टेप्स बताए हैं उस स्टेप्स को फॉलो कीजिए और आपका ज़रूर एक से दो दिन के अंदर आपका Mobile मिल जाएगा। तो चलते हैं Mobile स्क्रीन पर। तो दोस्तों मैं आ गया हूं अपने Mobile स्क्रीन पर और यहां पर मैं दिखाऊंगा कि आपका खोया हुआ Mobile IMEI number के बेसिस पर कैसे सर्च किया जा सकता है और कैसे उसको ढूंढा जा सकता है। चोर भी पकड़ा जाएगा और आपका Mobile भी मिल जाएगा। तो चलते हैं Mobile स्क्रीन पर। ये मैंने अपने Mobile पे ब्राउज़र, क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर रखा है और यहाँ पर मैंने गूगल डॉट कॉम डाल रखा है। आप गूगल डॉट कॉम पर जाकर डायरेक्टली आपको सर्च करना है C E I R. C E I R बोले तो सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर। ये इस पहली वेबसाइट जो दिख रही है मुझे, ये मुझे ओपन कर लेनी है। यहाँ पर देख सकते हैं दूरसंचार विभाग की ये वेबसाइट है, सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर। यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं आपको, ब्लॉक, stolen और lost mobile, unblock found mobile, check request status. तो मैं सबसे पहले वाले में कर क्लिक करूंगा, ब्लॉक, stolen और lost mobile, क्योंकि मैं अपने Mobile को ढूंढना चाहता हूं। मेरा Mobile खो गया है, गिर गया है या फिर किसी ने चुरा लिया है। इसमें नीचे जाएंगे, नीचे जाने के बाद देखिए यहाँ पर मुझे जो ये फॉर्म दिया गया है ये फिल करना है। पहला है कि Mobile नंबर, तो मुझे Mobile नंबर डाल देना है। देखिए ज़्यादातर हमारे पास ऐसे मोबाइल्स हैं जिसमें दो सिम होती हैं, तो दोनों सिमों के आपको नंबर डाल देने हैं। तो यहाँ पर पहले वाले में आपको डाल देना है पहले Mobile का नंबर और दूसरे में डाल देना है दूसरे Mobile का नंबर जो दूसरी सिम डली हुई थी। फिर इसके बाद आपके पास IMEI number होगा, अगर नहीं है तो आप जाइए, जब आपने Mobile ख़रीदा था उसके डिब्बे को उठाइए और उस डिब्बे में भी आपके Mobile का IMEI number लिखा होता है, तो वहाँ उस डिब्बे में आपको IMEI number मिल जाएगा, दोनों ही IMEI number मिल जाएंगे। तो जो आपको मिल जाए वहाँ से, तो सिम वन का जो IMEI number है वो यहाँ पर डाल दीजिए, सिम टू का जो IMEI number है वो यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद हम चलेंगे आगे और ये पूछ रहा है हमसे डिवाइस का ब्रांड, तो जिस भी ब्रांड का मेरा Mobile था वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि ये मेरे से पूछ रहा है ब्रांड, तो ब्रांड कौन-कौन से आ रहे हैं इसमें, बहुत सारे ब्रांड्स हैं, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए कि कौन सा आपका ब्रांड है और ये Mobile आपको यहाँ पर कर लेना है क्लिक। तो देखिए बहुत सारे ब्रांड हैं, ब्रांड आप सर्च कर लीजिए अपने हिसाब से। और ये सर्च करने के बाद आप चाहिए डिवाइस Mobile मॉडल पर, तो आपका जो मॉडल था, आपका जो Mobile था वो मॉडल यहाँ पर डाल देना है। तो जैसे कि मेरा मॉडल था फॉर एग्जांपल वीवो वी इलेवन, तो यहाँ पर मैं डाल दूंगा वीवो वी इलेवन, या फिर आपका ओप्पो का कोई है तो वो डाल दीजिए, आईफोन है तो आईफोन थर्टीन या आईफोन थर्टीन प्रो मैक्स या ट्वेल्व, जो भी आपका Mobile है वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद आपका नेक्स्ट आता है अपलोड Mobile पर परचेज इनवॉइस। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने ये Mobile ख़रीदा है तो आपके पास बिल भी होगा, बिल नहीं है तो मैं कहूँगा कि कहीं से आप बनवा लीजिए, बिल ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर ये बिल आपको डालना है चूज़ फाइल में, यहाँ पर आप चूज़ करेंगे और आप बिल को डाल सकते हैं। मैं अभी करके नहीं दिखा रहा हूँ, आप करके इसमें आगे बढ़ सकते हैं। तो आपको यहाँ पर Mobile का बिल जो है वो अपलोड कर देना है। फिर इसके बाद जो lost प्लेस, मतलब का आपका Mobile कब खोया था, कहाँ पर खोया था, तो जहाँ पर खोया था उस प्लेस का नाम डाल देना है। जैसे मेरा Mobile खोला खोया है दिल्ली में, तो मैं यहाँ पर दिल्ली डाल दूंगा। फिर इसके बाद lost डेट, मतलब किस तारीख को मेरा खोया था और कितने बजे खोया था, वो मैं यहाँ पर डाल दूंगा lost डेट में। फिर इसके बाद डालूंगा मैं कि किस स्टेट में हूँ मैं अभी, या किस स्टेट में मैं रजिस्टर करा रहा हूँ अपने एफआईआर को, उस स्टेट का नाम डाल देना है यहाँ पे। फिर इसके बाद डिस्ट्रिक्ट डालना है यहाँ पर कि किस डिस्ट्रिक्ट में हूँ मैं या फिर किस डिस्ट्रिक्ट में मेरा Mobile खोया है, वो आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल देना है। तो यहाँ पर आपको स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट डालना है जहाँ पर Mobile खोया है।
फिर इसके बाद पुलिस स्टेशन का नाम डालना है जहां पर आपने इसकी एफआईआर डलवाई है। जी हाँ दोस्तों, आपको एफआईआर डलवानी ही पड़ेगी। एफआईआर डलवाए बिना आप भी दिक्कत में आ सकते हैं, क्योंकि अगर आपका मोबाइल जिसने चोरी कर लिया है वो कुछ इलीगल एक्टिविटीज़ के लिए अगर यूज़ करने लगा तो आप बुरी तरह से फंस जाएंगे। तो जैसे ही आपका मोबाइल चोरी हो जाता है, आप इमीडिएटली जाकर पुलिस स्टेशन में उसकी एफआईआर कीजिए। यहाँ पर आपको पुलिस स्टेशन चूज़ कर लेना है, जो इस भी पुलिस स्टेशन में आपने उसको रजिस्टर कराया है एफआईआर को। फिर इसके बाद आपको एफआईआर का कंप्लेन नंबर भी मिलता है, तो यहाँ पर पुलिस कंप्लेन नंबर में आपको वो डाल देना है कंप्लेन नंबर, एफआईआर का नंबर बोले तो। अपलोड पुलिस कंप्लेंट, तो जो भी आपने एफआईआर की है उसकी आपको कॉपी मिलेगी, रिसिप्ट मिलेगी, तो उस एफआईआर की कॉपी को लीजिए, स्कैन कराइए या मोबाइल से फ़ोटो खींचिए और यहाँ पर उसको अपलोड कर दीजिए। इसके बाद आते हैं आगे और आगे देखते हैं कि ओनर की इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, तो मोबाइल का ओनर कौन है, ओनर का नाम यहाँ पर डालना है, उसका एड्रेस डालना है और उसका कोई एक आइडेंटिटी डालना है, जैसे कि आधार कार्ड, वोटर आईडी या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, जो जो भी इसमें ऑप्शन है कोई भी आप इसमें चूज़ कर सकते हैं और इसमें आइडेंटिटी डाल देंगे। और अगर आपने आधार कार्ड डाला हुआ है तो आधार कार्ड इसमें है तो आधार कार्ड आपको डाल देना है। आधार कार्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको आधार कार्ड अपलोड भी कर देना है। साथ में उसका आइडेंटिटी नंबर डालना है, तो जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर है, आधार कार्ड में एक नंबर होता है लगभग बारह डिजिट का, तो वो आपको आइडेंटिटी नंबर में डाल देना है। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी क्या है, अगर वो मोबाइल मिल जाता है तो आपको कैसे इन्फॉर्म किया जाए, तो आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है। ये जो कैप्चा आ रहा है, कैप्चा आपको यहाँ पर डाल देना है T F F X S four F, आपके में कुछ भी आ सकता है, तो जो भी आए वो आपको डाल देना है। इसके बाद आपका मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर डालने के बाद जो ओटीपी आएगा वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। मोबाइल नंबर जैसे ही आप डालेंगे ओटीपी आएगा, तो ओटीपी आपको डाल देना है। इसके बाद आपको डिक्लेयर पर सेलेक्ट कर देना है और सबमिट कर देना है। बस इतना करने के बाद आपको आराम से बैठना है। दोस्तों मैंने जो टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हैं ये अगर आपने फॉलो कर लिए तो इससे आपका मोबाइल ज़रूर मिल जाएगा। 99.99% आपका मोबाइल मिल जाएगा, क्योंकि ये जो आपने फॉर्म फिल किया है और इसमें जो ये डिटेल्स दे दी हैं और ceir website पर आपने अपने मोबाइल की सारी डिटेल्स दे दी है, तो, तो होगा क्या इससे कि आपका मोबाइल जिसको भी मिला है या जिसने चोरी कर लिया है उसका मोबाइल लॉक हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, उसके लिए उस मोबाइल का कोई यूज़ नहीं रह जाएगा। और दोस्तों आप जानते भी हैं और हम भी जानते हैं कि अगर हमारे पास मोबाइल है, हम कोई यूज़ नहीं कर पा रहे हैं उसका, तो हमारे लिए वो डब्बा है। और अगर हमें हम जानते हैं कि ये मोबाइल किसका है तो अच्छा होता है कि हम उसको लौटा ही देते हैं, किसी न किसी फॉर्म में कहीं रख देंगे या उसके आसपास दे देंगे ताकि वो बेचारा परेशान ना हो। साथ में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक्स बताता हूँ आपको कि आपका मोबाइल खो जाए तो आपको आसपास ज़रूर बताना है और आसपास बताने के साथ साथ आपको ये बिल्कुल भी नहीं बताना है कि मिल तो जाए मुझे, मैं उसकी ऐसी तैसी कर दूंगा और ये कर दूंगा और वो कर दूंगा। ये बिल्कुल भी नहीं करना है, बल्कि बहुत ही जेनरसली, बहुत ही आराम से बोलना है कि अगर मेरा मोबाइल मिल जाएगा तो यार मैं तो उसको पाँच हज़ार रुपये भी दे दूंगा, लेकिन मेरा मोबाइल मिल जाए। अगर कहीं वो ऐसे ना देना चाहे तो कहीं रख दे, लेकिन मेरा मोबाइल मिल जाए यार कैसे भी करके, क्योंकि उसमें मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डेटा और बहुत सारी चीज़ें उसमें मेरे लिए इंपॉर्टेंट डली हुई हैं। तो इससे क्या होगा कि सामने वाला बंदा अगर उसने चुराया है या उसके जानने वाले ने चुराया है तो वो ये सोचेगा कि यार इसका मोबाइल वापस कर देते हैं और इससे इनाम भी ले लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मोबाइल मिल जाता है तो ज़रूर उसको इनाम दीजिए, दो से चार हज़ार रुपये, पाँच हज़ार, जो भी आपकी श्रद्धा हो, क्योंकि आपका मोबाइल मिल चुका है। आपका मोबाइल दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख का भी हो सकता है, लेकिन दो चार हज़ार रुपये देने में हमारा कुछ भी नहीं जाता है, बल्कि हम पहले से ही निकाल के रख दें और बता दें आसपास वालों को। आशा करता हूँ आपको इस वीडियो में बताई गई ट्रिक्स एंड टिप्स बहुत ही हेल्प करने वाली हैं और आपका मोबाइल ज़रूर खोज कर देंगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट के माध्यम से मुझे बताइए कि अब आपको अपने मोबाइल को ढूंढने में क्या परेशानी आ रही है। अगर वो परेशानी मैं सॉल्व कर सकता हूँ तो मैं ज़रूर सॉल्व करूँगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका प्रेम पूर्वक धन्यवाद।